खरॉंधी प्रखन के कूपा पंचायत में मुखिया बेजु साके द्वारा ग्राम कूपा में सोबनाथ साके घर से लेकर अजय यादो के घर तक एक लाग तेंटिस हजार की लागत से मिट्टी मोरम एवं एक लाग पैंटालिस हजार की लागत से बनने वाला डोभा का सीला नयास किया गया वही मुख्या बेजू सा के द्वारा बताये गया की अपने पंचायत में हर तरह का काम लाने के लिए मैं ध्रिंट संकल पिया हूं ताकि हमारा पंचायत का चौतरफा विकास हो सके और कोई भी विक्ती बाहर पलायन ना करे वही उनके द्वारा बताये गया कि हम अपने पंचायत में मन्रेगा के अंतरफा आने वाले हर तरह का छोटा बड़ा काम के अपने पंचायत वास्कियों को देने के लिए संकल पिया हूं ताकि हमारा पंचायत के सभी किशान खुसहाल हो सके साथी साथ उन्होंने बताये कि इस तड़क को बन जाने से करीब एक हजार आबादी वाले गाउं के लोगों को आने जाने की सुईधा होगी खराब होने के कारण डोग बरसात के मौसम में एक हजार आबादी वाला गाउं कीचड में हेल कर पार होता है मुखिया ने बताये कि मन्रे का अंतरगा डोभा निर्मान कारी शुरू होने से करीब एक सो मजदूर को रोखजार उपलब्ध हुआ है जिसे हमारे पंचायत के गरीब किसान इस कोरोना महामारी में घर पर रोजगार पाकर काफी खुश है मौके पर सीमा कुमारी, रोजगार सेवक, अनंत कुमार गुपता, समात सिवी सुनर देव यादो, महिंदर सिंग, अखिलेश प्रशाद यादो, सुनील यादो, शंतोस पासवान, देव शरन सिंग, लालमन यादो, शूरिदेव यादो, कृष्णा सा, हृदय गुपता आद लोग उपस्तित थे,